एक दादी हैं जिनकी उम्र तकरीबन उनासी है और इस उम्र में सब लोग चाहते हैं कि उनके बाल बच्चे, उनके परिवार वाले उनकी केयर करें, कोई भी उन्हें अकेला ना छोड़े, वह बस घर पर आराम करती रहे। लेकिन इस उनासी की उम्र में यह दादी इंग्लिश सीखती है। इनको पढ़ने का इतना ज़्यादा शौक़ है कि इस उम्र में आते हुए भी यह दादी इंग्लिश सीखना और पढ़ना चाहती है। इन्हें अपने साल से कोई मतलब नहीं है और कहा भी तो जाता है कि सीखने और पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती है। जब आपका मन करे, आपका दिल चाहे तब आप पढ़िए या दूसरों को पढ़ाइए, पर अपने दिल को नहीं मारना चाहिए। बाकी यह दादी कौन है जो उनासी साल की भी होते हुए अंग्रेजी सीख रही हैं, ये सब आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। सही कहा जाता है, कुछ सीखने के लिए उम्र मायने नहीं रखता है। आपको जब मन कर दिया, जब आपका मन चाह दिया, उस काम को कर लीजिए, चाहे कोई काम ही करना चाहते हो या कुछ सीखना चाहते हो। इसी कड़ी में एक दादी है जिनकी उम्र उनासी साल है और इस उम्र में भी ये दादी इंग्लिश सीखती हैं। दादी अपने आप को एकदम फिट एंड फाइन रखी है और कहती हैं कि सारी चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए, हर एक इंसान को सब कुछ नॉलेज के लिए सीखना चाहिए। दरअसल ये पूरा मामला वियतनाम का है, जहां एक उनासी साल की दादी हर मंगलवार को इंग्लिश पढ़ने के लिए जाती है। आपको बता दूं कि दादी का नाम गुयेन है। ये हर मंगलवार को अपने घर के पास में रहने वाली एन के घर पढ़ने के लिए जाती है और पढ़ने के लिए और भी कई सारे बुज़ुर्ग आते हैं। आपको बता दूं कि ये एन तीस साल की एक लड़की है जो कि दिन में जॉब करती है और रात में घर जाने के बाद थोड़ा सा टाइम निकाल कर छोटे बच्चों को और कुछ बुज़ुर्गों को पढ़ाती भी है। फिलहाल अभी वर्तमान में करीब 200 बुज़ुर्गों को पढ़ा रही है। यह भी बताती है कि इससे हर एक इंसान को नॉलेज रहेगा हर वक्त का कि कब क्या हो रहा है, और जो सीखना चाहते हैं उनको तो सीखने से नहीं रोकना चाहिए। मेरे पास कई बुज़ुर्ग पढ़ने के लिए आते हैं और सभी ही पढ़ने और सीखने के लिए आज के युवाओं से भी ज़्यादा ही एक्साइटेड रहते हैं। मैं भी मना नहीं करती हूँ, सबको सिखाती और पढ़ाती हूँ। उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने अपना एक कोचिंग सेंटर खोला हुआ है। दिन में मैं जॉब करती हूँ और जॉब से थोड़ा सा टाइम निकाल कर इन बुज़ुर्गों और छोटे-छोटे मासूम बच्चों के लिए कोचिंग देती हूँ और उन लोगों से मैं कोई पैसे भी नहीं लेती हूँ। और रही बात उन बुज़ुर्गों की, तो कुछ सीखने और जानने के लिए किसी की उम्र नहीं देखा जाता है। बस जिसको सीखना है उसको चाहत होनी चाहिए सीखने की, और दुनिया वाले क्या कहते हैं इससे कोई मतलब नहीं है। बाकी ये सब भी एक तरीके से समाज का ही भलाई है, इससे इन लोगों का दिमाग तेज रहेगा। हालांकि इससे पहले भी ऐसे ही कुछ देखने और सुनने को भी मिले थे, जहां बुज़ुर्ग सीखने के चाहत में लगे रहते हैं। जैसे ये उनासी साल की दादी हैं। आपको क्या लगता है कि सीखने और जानने के लिए क्या कोई उम्र फिक्स रहता है? नहीं ना, जिसको जब सीखना होता है वो सीख ही लेता है। वह उस वक्त ही सीख सकते हैं, बस सीखने का लालसा होनी चाहिए कि हाँ मुझे सीखना है, जैसे इस दादी को है। बाकी यह खबर आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहिए जनता जंक्शन। वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।